हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आपने रिसेंटली iPhone यूज करना स्टार्ट किया है और आप चाहते हो कि जो भी Photos आप क्लिक कर रहे हो या videos आप शूट कर रहे हो, अगर उसका बैकअप आपको Google Drive के ऊपर लेना है तो वो आप कैसे ले सकते हो, ये बताने वाला हूँ आज की वीडियो में। तो अगर चैनल पर आप नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो ऐसे ही videos फ्यूचर में भी देखने के लिए। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे Google Drive पे बैकअप लेने के लिए सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं Photos. Photos का हमें यहाँ सिर्फ, मैं सिर्फ बताना चाहता हूँ आपको यहाँ पे। तो फॉर एग्जांपल अभी आप देख सकते हो मेरे गैलरी में इतने Photos हैं जिनके ऑलरेडी कुछ बैकअप हो चुके हैं। बट फॉर एग्जांपल अभी मुझे ये जो प्लान के Photos आपको दिख रहे हैं, अगर ये Photos अगर मुझे बैकअप करने हैं Google Drive पे, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले मैं ड्राइव ओपन कर दूंगा। ये ड्राइव का आइकॉन है। ड्राइव ओपन करने के बाद यहाँ पे जितने भी Photos का बैकअप हुआ है वो सारे Photos आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। और यहाँ पे स्टार्ट आपको मिल जाएगा, यहाँ पे तीन सेक्शन मिल जाएंगे, फोर सेक्शन मिल जाएंगे बॉटम में आपको, home, start, shared and files. तो स्टार्ट का जो सेक्शन है वहाँ पे आपने अगर किसी फोल्डर को या फोटो को स्टार मार्क किया है तो वो सारे यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। शेयर्ड में आपने कुछ फाइल्स या फोल्डर शेयर किए हैं तो यहाँ पे आपको विजिबल हो जाएगा, या आपके साथ किसी ने शेयर किया तो वो सारे आपको यहाँ पे फाइल्स देखने मिल जाएंगे। और जो फाइल्स वाला सेक्शन है लास्ट में, यहाँ पे हम जितने भी Photos हमने बैकअप किए हैं वो सारे देखेंगे। तो अभी आप देख सकते हो चार Photos का बैकअप यहाँ पे ऑलरेडी है। बट मुझे अगर Photos ऐड करने हैं इसके अंदर तो सिंपली यहाँ पे प्लस का जो आइकॉन विजिबल हो रहा है बॉटम में, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही उसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आएंगे। या तो आप इसमें फोल्डर क्रिएट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर अभी जो है मुझे एक फोल्डर क्रिएट करना है और मुझे जो प्लांट्स के Photos जो भी थे वही Photos इस फोल्डर में चाहिए, तो यहाँ पे मैं सिंपली एक फोल्डर बना दूंगा प्लांट्स का। क्रिएट कर दिया मैंने, यहाँ पे फोल्डर बन चुका है। उसके ऊपर जाऊंगा तो आप देख सकते हो फोल्डर जो है कम्प्लीटली कम्प्लीटली एम्प्टी है। तो ऐसे ही आप और भी फोल्डर्स बना सकते हो अपने हिसाब से, और आप अपने हिसाब से नेमिंग करके या फिर कैटेगरीज करके अपने Photos जो है प्रॉपरली एक्युमुलेट कर सकते हो। तो प्लांट सेक्शन में मैं जाऊंगा क्योंकि मैंने यहाँ पे फोल्डर बनाया है। तो यहाँ पे भी सेम प्रोसीजर फॉलो करना है, प्लस आइकॉन पे क्लिक करना है आपको, और यहाँ पे फिर आपको अपलोड का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। अपलोड के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अपलोड ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद दो ऑप्शन आएंगे बॉटम में। पहला ऑप्शन है photos and videos and second option है ब्राउज। अगर ब्राउज के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप डायरेक्टली फाइल सेक्शन में चले जाओगे जो एप्पल में होता है। तो यहाँ से अगर आपको कुछ सेव करना होगा तो यहाँ से आप कर पाओगे, अगर यहाँ से नहीं करना तो सिंपली कैंसिल कर देना है। और जो नेक्स्ट ऑप्शन है या फर्स्ट ऑप्शन है Photos and videos, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। तो जो रिसेंटली एडेड थे वो आपको बॉटम में दिख जाएगा, यहाँ पे बैकग्राउंड में पीछे। आपको और भी कई Photos ऐड करना है तो यहाँ पे सिलेक्ट मोर Photos का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर और Photos ऐड नहीं करना है तो कीप करंट सिलेक्शन आपको सिलेक्ट करके जो रिसेंट एंड रिसेंटली एडेड का जो बैकग्राउंड में फोल्डर है आप उससे सिलेक्ट कर सकते हो। बट मुझे और भी Photos ऐड करना है तो सिलेक्ट मोर Photos पे क्लिक कर दूंगा।
जैसे क्लिक किया, यहाँ पे जो मेन गैलरी में जो Photos विजिबल थे, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए थे, वो आप देख सकते हो, वो सारे Photos एंड videos यहाँ पे है। तो आप Photos भी ले सकते हो यहाँ पे, videos भी आप जो है ड्राइव के ऊपर बैकअप ले पाओगे उसका। तो यहाँ पे एक फोटो जो है ऑलरेडी सिलेक्टेड है, सेकेंड एक फोटो ले लेता हूँ मैं। ये चार Photos जो है मैंने सिलेक्ट कर लिए जो प्लांट्स के थे। जैसे ही आप सिलेक्ट कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक कर देना है। डन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो फोल्डर मिलेंगे, रिसेंट, रिसेंट में आप देख सकते हो ये चार Photos यहाँ पे आ चुके हैं, और रिसेंटली एडेड उसके ऊपर क्लिक करने के बाद भी आप देख सकते हो यहाँ पे चार Photos जो है जिनका बैकअप अभी हमने यहाँ पे सिलेक्ट करके डन किया था वो यहाँ पे आ चुके हैं। तो अभी तक बैकअप कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी सिर्फ हमने ऐड किया है। तो यहाँ पे बैकअप कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है इन चारों Photos को एक बार फिर से। फिर से सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। अपलोड ऑप्शन पे क्लिक करते ही चारों Photos यहाँ पे आ जाएंगे और वन बाय वन जो है यहाँ पे बैकअप स्टार्ट हो जाएगा। तो बैकअप के लिए वेट करते हैं, चारों Photos का बैकअप होने के बाद आपको मैं वो फोल्डर दिखा देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो बैकअप जो है कंप्लीट हो चुका है, बॉटम में मैसेज आ चुका है all pending uploads have completed. तो यहाँ पे अभी सिंपली क्या करना है, हम बैक चले जाएंगे और बैकअप हो चुका है कंप्लीटली। तो चेक करने के लिए आप होम पे भी जा सकते हो। यहाँ पे होम पे जाने के बाद आप एक बार यहाँ पे रिफ्रेश कर दोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे Photos जो है आ चुके हैं। तो ये one two three and four, तो ये चार Photos जो हमने सिलेक्ट किए थे उनका बैकअप जो है हो चुका है। और जो फोल्डर हमने क्रिएट किया था उसके लिए आपको फाइल्स में जाना है। फाइल्स में जाने के बाद आप देख सकते हो प्लांट्स का यहाँ पे फोल्डर मैंने बनाया था, उसके ऊपर अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ तो ये चार Photos यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं फोटो सिलेक्ट करके यहाँ पे वन बाय वन Photos जो है यहाँ पे चेक कर सकता हूँ ताकि Photos प्रॉपरली आए हैं या नहीं चेक करने के लिए। तो सिंपली इसी तरीके से आप जो है आपको अगर Google Drive के ऊपर बैकअप लेना है किसी भी Photos का और videos का तो ले सकते हो। ये Photos मैंने दिखा दिए, videos के लिए सेम आप कर सकते हो। प्लस के ऊपर जाना है, अपलोड के ऊपर क्लिक करना है, Photos एंड videos सिलेक्ट कर देना है आपको। और Photos एंड videos सिलेक्ट करने के बाद जैसे स्टार्टिंग में पॉपअप मैसेज हमें आया था सिलेक्ट मोर Photos, वैसा ही ऑप्शन आपको एक बार यहाँ पे फिर आ जाएगा, वो सिलेक्ट करके आप videos भी ऐड कर सकते हो। और स्टार्ट का जो सेक्शन है मैंने जो आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अगर मुझे ये पर्टिकुलर फोल्डर जो है इसे स्टार मार्क करना है तो यहाँ पे तीन डॉट विजिबल हो रहे हैं आपको प्लांट्स फोल्डर के सामने। उसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे बॉटम से मैसेज आ जाएगा या फिर पॉपअप स्क्रीन आ जाएगी और यहाँ पे ऐड टू स्टार का मैसेज है। अगर जैसे ही मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हो यहाँ पे स्टार मार्क आ चुका है। और अगर मुझे ये पर्टिकुलर फोल्डर चेक करना है तो यहाँ पे मैं स्टार्ट वाले सेक्शन में जाऊंगा और यहाँ पे आप देख सकते हो फोल्डर यहाँ पे विजिबल हो रहा है। और यहाँ पे मैं स्टार्ट जो फोल्डर या फाइल्स है वो इस वाले सेक्शन में मैं चेक कर सकता हूँ। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स है जिसे फॉलो करके आप सिंपली Google Drive के ऊपर अपने Photos और videos का बैकअप ले सकते हो।
तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर देना ताकि उन्हें भी पता चले कि Photos एंड Videos का बैकअप आप Google Drive के ऊपर कैसे ले सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मैं आप सभी से मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। Thank you.